So hi everyone, this is Prayush और आज की वीडियो में यार हम लोग बात करने वाले हैं वो सारे DOCUMENTS यार जो आपको रिक्वायर्ड होंगे during your JOSAA Counselling process. ठीक है, जोसा में जब आप पार्टिसिपेट करते हो आपको प्रॉपर कॉलेज वगैरह अलॉट होते हैं, तो बहुत सारे DOCUMENTS आपको उस वक्त रिक्वायर्ड होते हैं। ठीक है, बहुत सारे ऐसे DOCUMENTS हैं यार इनमें से जिसमें अगर आपके पास अगर वो नहीं हुए तो आपको उन्हें बनवाने में अच्छा खासा टाइम लग सकता है। तो इसीलिए यार मैं एक पूरी चेकलिस्ट लेकर आया हूँ। इस पूरी चेकलिस्ट की यार आपको पीडीएफ मेरे Telegram channel पर मिल जाएगी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लो, बहुत सारे अपडेट वगैरह वहाँ शेयर करता रहता हूँ। तो आज की वीडियो में यार हम सारे DOCUMENTS की लिस्ट देखेंगे। ठीक है, जो सबसे पहले दो पहला डॉक्यूमेंट है वो अपना है क्लास टेंथ की मार्कशीट। आपके पास क्लास टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, वो आपका बर्थ सर्टिफिकेट का काम करती है। आपके जब भी जोसा वगैरह काउंसलिंग होती है, ठीक है, तो वहाँ पे ऐसा लिख के आता है कि class tenth certificate slash birth certificate ऐसा लिख के आएगा। तो प्लीज़ यार क्लास टेंथ की मार्कशीट और क्लास टेंथ की पासिंग सर्टिफिकेट आपके पास दोनों चीज़ें होनी चाहिए। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट के पास केवल मार्कशीट होती है और पासिंग सर्टिफिकेट नहीं होता, तो प्लीज़ भाई दोनों चीज़ें कंफर्म कर लो। अगर नहीं है तो अपने स्कूल से बात कर लो जहाँ से आपने क्लास टेंथ पास की थी, आपको मिल जाता है। ठीक है, पासिंग सर्टिफिकेट आपको वहीं से मिल जाएगा और क्लास टेंथ की मार्कशीट, ये दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, जो अगला डॉक्यूमेंट यार अपने पास आता है वो आता है क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है और मैक्सिमम लोगों के पास अभी तक आ गया होगा, नहीं आया होगा तो अपने स्कूल से जाके ले लोगे, मिल जाएगा। ठीक है, अभी तक सारे स्कूल के पास आ ही गया होगा। ठीक है, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट के बाद क्लास ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। ठीक है, तो टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट तैयार रखना, ठीक है, अपने पास होना चाहिए। जो अपना अगला डॉक्यूमेंट आता है वो आता है मेडिकल सर्टिफिकेट। अब यार मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रॉपर जोसा की वेब, जोसा आपको पूरा फॉर्मेट देता है। लास्ट ईयर भी हमें फॉर्मेट मिला था और इस साल भी फॉर्मेट मिलेगा ही आपको। तो उस फॉर्मेट में आपको बस सारी एंट्रीज फिल करवानी होती है और स्टैंप लगवाना होता है। ठीक है, तो नियरेस्ट किसी हॉस्पिटल में वगैरह में जाओगे तो वहाँ पे आपका ये काम बड़े आराम से हो जाएगा, सौ दो सौ रुपये लेके हो जाता है काम। ठीक है, पचास रुपये में भी हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। या फिर आप किसी यार आपके जान पहचान में कोई डॉक्टर वगैरह हैं जो रजिस्टर्ड हैं, ठीक है, जो स्टैंप लगाते हैं, तो उनसे जाके भी आप करवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ठीक है, जो अपना अगला सर्टिफिकेट आता है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट है for E W S, O B C N C L और एस सी एस टी। अब यार इसमें जो एक कॉमन डाउट आता है भैया कि हमारा जो सर्टिफिकेट इशूड होना चाहिए वो कब का इशूड होना चाहिए। तो यार देखो, ट्राई करो कि फर्स्ट अप्रैल 2021 के बाद का ही आपका सर्टिफिकेट इशूड हो। ठीक है, और अगर एस सी एस टी हो तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, कितना भी पुराना हो उसमें आपकी टाइम ड्यूरेशन के फ़र्क नहीं पड़ती। बट हाँ, ई डब्ल्यू एस और एन सी एल में आपको ट्राई करना कि फर्स्ट अप्रैल के फर्स्ट अप्रैल 2021 के बाद का ही आपका सर्टिफिकेट इशूड हो। ठीक है, एक और चीज़ यार, सेंट्रल गवर्नमेंट का बनवाएं या स्टेट गवर्नमेंट का, पहली चीज़ यार जो आपको चेक करनी है कि आपकी जो भी पर्टिकुलर कास्ट है, ठीक है, वो ओबीसी या एससी एसटी में आती है कि नहीं आती अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट लिस्ट।
क्योंकि यार आप JOSAA के थ्रू अप्लाई कर रहे हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट की ही लिस्ट से आपको सारी चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी। जो भी आपकी कास्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की लिस्ट में आनी चाहिए अंडर पर्टिकुलर कैटेगरी ओबीसी और एससी एसटी। अगर आती है तो फिर यार आप अपने नियरेस्ट मजिस्ट्रेट में जाके वो सारे DOCUMENTS बनवा सकते हो कैटेगरी वाले, और उनसे बोल देना कि भाई हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के फॉर्मेट में चाहिए चीज़ें या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में, ठीक है। फॉर्मेट यार प्रॉपर आपका JOSAA भी रिलीज़ करता है, बट वो हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि भाई उसी फॉर उसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही हमें सारी चीज़ें चाहिए, बट हाँ सारी डिटेल्स उसमें होनी चाहिए जो वो लोग आपसे मांग रहे हैं उस फॉर्मेट के थ्रू, ठीक है। अगला जो सर्टिफिकेट है यार वो पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो आपको पता होगी चीज़। अगले जो डॉक्यूमेंट आता है वो है आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट और टीसी, ठीक है। ये तीन हैं चीज़ें आपको स्कूल से ही मिलेंगी जब आप एकदम अपनी डिग्री लेने जाओगे, ट्वेल्थ की मार्कशीट लेने जाओगे, <laughs> डिग्री बोल रहा हूँ, ट्वेल्थ की जब मार्कशीट लेने जाओगे तो वहाँ पे यार आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये तीनों चीज़ें आपके कॉलेज वाले आप अरे आपके स्कूल वाले, बार बार कॉलेज और डिग्री निकल रहा है, ठीक है, कॉलेज में आ गए ना भाई अब हम, तो आपके स्कूल वाले आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बाकी यार इस समय के साथ साथ आपको जैसे आपने सीट बुक कर दी है ना, सीट आपकी अलॉट हो गई, आपकी सीट कंफर्म हो गई, तो आपको सीट अलॉटमेंट लेटर मिल जाता है, ठीक है, एडमिट कार्ड वगैरह अपना संभाल के रखना पहले से ही। ये सारे DOCUMENTS भी यार जब कॉलेज में आपको पर्टिकुलर फॉर एग्जांपल आपको किसी एनआईटी में सीट मिल गई है तो ये सारी जब एनआईटी में आप एडमिशन करवाने जाओगे, उसकी एनआईटी की वेबसाइट पे जाओगे, वहाँ से एडमिशन करवाओगे, क्योंकि सारा प्रोसेस तो ऑनलाइन होगा, आपको फिजिकली तो जाना नहीं है, तो ये सारे DOCUMENTS आपसे दोबारा मांगे जाते हैं। आपका एडमिट कार्ड हो गया, आपका सीट अलॉटमेंट लेटर हो गया, तो ये सारी चीज़ें संभाल के रखना, एक अलग से फोल्डर बना लेना अपने Laptop या पीसी में और उसी में सारी चीज़ें स्टोर करके रखना, और सबकी एक फ़िज़िकल कॉपी भी अपने पास हमेशा रखना, मतलब कहीं कुछ डिलीट विलीट हो गया तो उस केस में मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये सारे थे DOCUMENTS यार जो आपको चाहिए होंगे काउंसलिंग के वक्त, अपने JOSAA की काउंसलिंग के वक्त या और भी किसी भी काउंसलिंग में, जैक काउंसलिंग या जो भी काउंसलिंग आप कर रहे हो, ये सारे मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है DOCUMENTS की जो आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो प्लीज़ मेक श्योर ये सारे DOCUMENTS आपके पास हों, क्योंकि टाइम लग जाता है इन्हें बनवाने में, ठीक है। तब तक यार मिलते हैं किसी और वीडियो में। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यार, मैं बहुत सारी डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ स्कॉलरशिप वगैरह कि कैसे मिलती है एन वगैरह, मैं हर एक चीज़ पे वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और प्रॉपर एक प्लेलिस्ट वगैरह बना दूंगा भाई JOSAA से रिलेटेड सारे डाउट्स, एन आई टीज़, IIT से रिलेटेड सारे डाउट। तो प्लीज़ मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बहुत सारा कंटेंट आने वाला है यहाँ कॉलेज से रिलेटेड, ठीक है। तब तक यार मिलते हैं किसी और वीडियो में, बाय।